नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर ElectionPulse का आखिरी एपिसोड। पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव, उनके नतीजे सामने आ गए हैं और जैसा कि हम सब जानते हैं, उत्तर भारत के तीन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की जो विजय हुई है उसको मोदी मैजिक के नाम पर देश विदेश हर जगह बहु प्रचारित किया जा रहा है। इन पाँच राज्यों में जब चुनाव चल रहे थे, हमने ग्राउंड पर जाकर आपको खबर दी थी कि किस तरह से माहौल क्या है, मुद्दे क्या हैं और आज की तारीख mizoram के नाम पर है। और खास तौर से देखिए, ये जो पूरा का पूरा भारत का नक्शा है, यहाँ rajasthan से शुरू करके Madhya pradesh, chhattisgarh और telangana और यह है mizoram. ये जो पाँच राज्य हैं, इन पाँच राज्यों में आखिरकार मतदाताओं ने किन मुद्दों पर वोट किया और भारतीय जनता पार्टी की जो विजय है, विजय गाथा rajasthan से शुरू होकर Madhya pradesh और chhattisgarh, दो राज्य उसने कांग्रेस से छीने हैं। इनके पीछे की जो कहानी है वह बहुत दिलचस्प है। वह इसलिए भी बहुत दिलचस्प है कि जितने आकलन किए गए थे, जो एग्जिट पोल थे, तमाम लोग, हम तमाम लोग जो नीचे गए, जमीन पर गए, वहाँ पर जो पल्स थी वह पल्स कम से कम chhattisgarh के बारे में एक भी जगह से यह खबर नहीं आ रही थी कि इतने बड़े पैमाने पर कांग्रेस हारेगी। इसी तरह से Madhya pradesh को लेकर भी दुविधा थी, दोनों तरह की बातें सामने आ रही थी और यह भी लग रहा था कि जिस तरह से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने चुनाव की कमान संभाली, Shivraj singh चौहान को बाहर किया और चुनाव के दौरान ही जिस तरह से बवाल मचा, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के बेटे को लेकर जो वीडियो वायरल हुआ, करप्शन का मामला आया, क्या उससे भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा? लेकिन परिणाम बता रहे हैं कि नुकसान नहीं, फायदा हुआ। जिस तरह से वोट पड़े हैं, जिस तरह से नतीजे सामने आए हैं, उन पर भी हम आपके साथ चर्चा करेंगे और चर्चा का आज हमारा आधार होगा न्यूज़ क्लिक द्वारा बनाए गए खास नक्शे। जी हां, यह नक्शे न्यूज़ क्लिक की यूएसपी हैं, यूनिक सेलिंग पॉइंट हैं, क्योंकि इस तरह से इलाका के हिसाब से जो नक्शे हैं आपको इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर भी नहीं मिलते हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे मिज़ोरम से, क्योंकि वहीं से मैंने अपना ElectionPulse चुनावी यात्रा शुरू की थी। आइए देखते हैं मिज़ोरम। तो दोस्तों, हम शुरुआत कर रहे हैं मिज़ोरम से, जिसके परिणाम आज आए हैं और जैसा कि हमारा आकलन था, यहां पर जो नई पार्टी है जोरम पीपल्स मूवमेंट, वह सरकार बनाने जा रही है। उसके लाल दुओमा जो नेता हैं वह संभवतः मुख्यमंत्री होंगे। और जिस तरह से जमीन पर पल्स थी, बदलाव के नाम पर पल्स थी, बदलाव और भ्रष्टाचार से मुक्ति के नाम पर बातचीत थी, तकरीबन जो परिणाम है, ये पूरा जो इलाका आपको दिखाई दे रहा है, 27 सीटें ZPM के नाम पर, MNF को नुकसान हुआ है, मिजो नेशनल फ्रंट जो लंबे समय से वहां सत्ता में थी, और BJP BJP को एक सीट का फायदा हुआ है, कांग्रेस को चार सीटों का नुकसान हुआ है। हालांकि उसके वोट प्रतिशत 20% वोट लेकर भी वह सिर्फ एक सीट जीत पाई है। आइए इस नक्शे को समझना बहुत जरूरी है। जैसा कि हमने बताया कि जो ZPM है उसका जो आधार है वो बिल्कुल नया आधार है, नौजवान है, किसान है, भ्रष्टाचार से मुक्ति का सवाल है। और इसमें जो सबसे अहम सवाल है वह है भारतीय जनता पार्टी को जो दो सीटें मिली वह वो इसलिए क्योंकि जैसा कि मैंने भी अपनी रिपोर्ट में कहा था और वहां पर सब लोगों से जो बातचीत की थी, BJP was a bad name. MNF जो BJP के नेतृत्व में जो गठबंधन है, राष्ट्रीय गठबंधन, एनडीए, और उत्तर पूर्व भारत के लिए उन्होंने जो गठबंधन किया है एनडीईए, उसका हिस्सा रहे जोरमथांगा जो मुख्यमंत्री थे, लेकिन वह भी इस बात के लिए तैयार नहीं हुए कि वो प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ स्टेज शेयर करें। और एक और अहम बात, इकलौता यही राज्य है जहां प्रधानमंत्री जी प्रचार के लिए नहीं गए। लेकिन देखिए, तब भी यह जो इलाका है जो जुड़ा हुआ है म्यांमार से, और यह इलाका जहां पर आप देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी को दो सीटें मिली हैं। यह जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये बहुत खास है, यहाँ पर माइनॉरिटी की कॉन्स्टिट्यूएंसी है। ये जो पूरा इलाका है ये एक ऑटोनॉमस बॉडी के नेतृत्व में चलता है। यहाँ पर बहुत पुराना काम भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस का है, और यहाँ पर उन्होंने फोकस सो कॉल्ड आदिवासी हिंदू वोटों पर किया है। इसी के बगल में कांग्रेस ने एक सीट हासिल की है और कांग्रेस की जो जीत है वह तकरीबन यह बताने के लिए है कि जिस तरह से कांग्रेस ने निशाने पर लिया था ZPM को, उसकी कीमत उसे चुकानी पड़ी। एक और अहम बात जिस पर हम चर्चा करने जा रहे हैं, मिज़ोरम में हमारे साथ जो जुड़ने जा रही हैं सामाजिक कार्यकर्ता, राजनीतिक एक्टिविस्ट, जिन्होंने बहुत पैनी निगाह और एक कैंपेन किया मिज़ोरम की राजनीति में तब्दीली के लिए कि महिलाओं का प्रतिनिधित्व होना चाहिए। मिज़ोरम में 40 सीटें हैं और यहां पर महिलाओं का प्रतिनिधित्व लंबे समय से जीरो था।
इस बार दो जुड़ी हैं। आइए बात करते हैं रेनेल से, देखते हैं वह क्या देख रही हैं और इस परिवर्तन से क्या आकांक्षाएं जुड़ी हुई हैं मिजो जनता की। Welcome to NewsClick, Rene. And uh, you were the first person who was telling about very prominently about the women representative uh, representation in uh, Vidhan Sabha, in the state assembly.
We requested all the all the people, Mizo people, if you have any women candidate from the major party, please vote for them because they will be a better candidate in their own constituency. So they will make a good contribution. Uh, today, we are almost close to the end of the counting, but and we can see the picture very clearly that ZPM has two candidates and both of them won. Especially the first one, Aizawl South 3, Beryl, Beryl, the candidate was the first one announced, I think. The second one was, yes, Pirin Pui, yeah, in the southern part, who became the pres- vice president of that area, the president of the southern part of ZPM.
Yes. Yeah.
So, <laughs> yeah, ZPM are in majority, so they are the ruling. They cross
Yeah. So one direct question to you. So now you have two women uh, MLAs in the uh, state assembly. So it's a great achievement for the women movement in Mizoram.
very much so. And both of them are really capable. We are hoping that both of them will be uplifted to a minis- minister ranking because their representation is very important.
That will be also a new history in Mizo uh, politics.
Uh, yes, very much so. It may, it, it is not the first time, but earlier also we had a minister, but the gap was so long, almost 20 years gap is there. So now two women are, both of them are very prominent and very capable persons.
Gap is there, yes.
So I'm sure that they will be not a mere MLA, but also a minister ranking. Yes.
आइए अब बात करते हैं telangana की। Telangana का चुनाव भी चौंकाने वाला रहा है इस मामलों में कि कम से कम छह महीने पहले तक वहां पर किसी को यह अंदाजा नहीं था कि लड़ाई वहां पर टीआरएस, जो अब हो गई BRS यानी भारत राष्ट्र समिति, केसीआर की पार्टी, उनके और कांग्रेस के बीच होगी। सब लोग यह मान के चल रहे थे छह सात महीने पहले तक कि यह लड़ाई उनके और भारतीय जनता पार्टी के बीच होगी, लेकिन कांग्रेस ने बड़े पैमाने पर यहां पर सफलता हासिल की और इसका श्रेय निश्चित तौर पर रेवंत रेड्डी, जो कांग्रेस के नेता हैं, उनको जाता है। अब नक्शों पर थोड़ी सी ध्यान से नजर। यह नक्शा अपने आप में बहुत कुछ कह रहा है। यह जो केंद्र है, यह जो हैदराबाद वाला पूरा इलाका है, यह टीआरएस, BRS अपने कब्जे में रखने में सफल रही। जिन इलाकों में यहां मैं गई थी वहां पर बड़े पैमाने पर लोग बोल भी रहे थे कि उनको केसीआर की नीतियों से, स्कीमों से फायदा मिला है। और खास तौर से जिस तरह से दलितों और महिलाओं को जो फायदा मिला था यहाँ पर, चाहे वो डबल बेडरूम की स्कीम हो या सिंगल मदर को, सिंगल वुमेन को मदद की स्कीम हो, उसका असर इन नतीजों पे हमें साफ दिखाई दे रहा है। और इसके केंद्र में देखिए पुराना हैदराबाद है, जिसको हम चार मीनार के तौर पे जानते हैं। वहां पे जो खूबसूरत चार मीनार है, यह इलाका एमआईएम यानी ओवैसी के बाहुल्य इलाका है। ये लंबे समय से ओवैसी और उनके परिवार और उनकी जो पार्टी है एमआईएम, उसका यहाँ पर बोलबाला रहा है। ओवैसी यहाँ पर अपनी सात सीटों की पकड़ बनाए रखे हुए हैं, उन्होंने सातों सीट जीत ली हैं। लेकिन इसी के बीच में छोटा सा भगवा दिखाई दे रहा है, यह है भाजपा की जीत का निशान। भाजपा ने यहाँ पर पिछली बार भी इसी सीट को जीता था, गोशा महल सीट है। टी राजा सिंह यहां से विधायक पिछली बार भी बने थे और भारतीय जनता पार्टी ने पहली बार इस telangana राज्य में अपना जो खाता खोला था वो यहीं से खोला था और इस बार भी यह सीट भारतीय जनता पार्टी ने जीती है। यह इसलिए खास है दोस्तों क्योंकि इस सीट और इस सीट को जीतने वाले विधायक जब से जीते उससे पहले से लगातार चर्चा में बने रहे, लगातार विवादों में बने रहे। मुस्लिम विरोधी, इस्लाम विरोधी अपने बयानों की वजह से इतनी बड़ी मुश्किल उन्होंने पैदा की कि बीच में खुद भारतीय जनता पार्टी को उन्हें सस्पेंड करना पड़ा, बहुत बवाल मचा। और लेकिन चुनाव से ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें वापस बुला लिया, सस्पेंशन रद्द हो गया और इन चुनाव में भी उन्होंने वही काम किया जिसके लिए वह जाने जाते हैं, नफरत, सांप्रदायिक तनाव और अनर्गल प्रलाप, और उसकी जीत उनके सर आंखों पर हुई है। और साथ ही एक और अहम फैक्टर जो इस बार भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में गया है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने आठ सीटें हासिल की हैं इस बार, वो इलाका बहुत ध्यान से देखने वाला है। ये सारी जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, आदिलाबाद हो गया, निर्मल है, मुंधोले है, आर्मर है, ये सारी जो जगहें हैं, ये जो सारी विधानसभाएं हैं, ये सारी विधानसभाओं को अगर आप ध्यान से देखें तो यह महाराष्ट्र से जुड़ता हुआ पूरा जो सीमा है उसमें भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पैठ बनाई है और इस पैठ के पीछे सारा क्रेडिट एक तरह से BRS से जो भारतीय जनता पार्टी के पास विधायक गए थे पिछली बार, उनका जो कामकाज था वह तो था ही, साथ ही साथ इन इलाकों में जिस तरह का सांप्रदायिक ध्रुवीकरण BJP ने किया उसका फायदा उसे telangana में दिखाई दिया। आइए अब मेरे साथ चलिए chhattisgarh. chhattisgarh ने जिस तरह से चौंकाया है वह बहुत समय तक एक अध्ययन का सवाल बना रहेगा, एक मुद्दा बना रहेगा, क्योंकि यहां पर कोई भी पोल प्रिडिक्शन भारतीय जनता पार्टी को इस तरह की जीत नहीं दे रहा था। जितने लोग भी जमीन पर गए थे वह भी इस तरह का रद्दोबदल, इस तरह का चेंज प्रिडिक्ट नहीं कर पाए। और इस प्रिडिक्शन में कहां कमी रही, क्यों नहीं पल्स समझ पाए लोग जो लोग गए वहां पर, इसको एक बड़ी मिस्ट्री के तौर पर देखा जा रहा है। क्या महादेव ऐप को लेकर जो घोटाला था, जिस पर भूपेश बघेल पर सवाल था, वह इतना अहम मुद्दा बना या फिर कहीं कुछ और? क्योंकि इसके साथ साथ एक और योजना जिसकी चर्चा हो रही है, महतारी वंदन, कि जिस तरह से 50 लाख के फॉर्म, 50 लाख महिलाओं के फॉर्म भरवाए थे भारतीय जनता पार्टी ने, वह निर्णायक जीत रही या फिर कहीं कुछ और गुल खिला। यह तो अगर इन्वेस्टिगेशन होगा, अगर पड़ताल होगी तभी पता चल पाएगा। फिलहाल नक्शा तो बदल गया chhattisgarh का। आइए चलते हैं chhattisgarh के नक्शे में। यह नक्शा खास न्यूज़ क्लिक की टीम ने बनाया है, बहुत खास है। इसको देखिए और महसूस करिए कि जो परिवर्तन है, जो हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, वह क्या है। यह जो इलाका है, जो सरगुजा का इलाका है, यह इलाका पहले कांग्रेस के पास था और जिस तरह से यह बदला है पूरा का पूरा इलाका, यहां पर खास तौर से जिस तरह से आपको दिखाई दे रही हैं ये तमाम कॉन्स्टिट्यूएंसीज, अंबिकापुर और बाकी इलाका, यहां पर जिस तरह से रंग बदला है और कांग्रेस के पास हार पहुंची है, वह बहुत निर्णायक है। और अब हम चलेंगे एक दूसरे अहम इलाके के बारे में, क्योंकि जब भी chhattisgarh की बात होती है तब हमारे पास बात आती है बस्तर की। बस्तर जिस तरह से पिछली बार, पिछले चुनाव में बस्तर ने बड़े पैमाने पर कांग्रेस को वोट दिया था, यह माओवादी प्रभावित इलाका माना जाता है। इस बार आप देखिए कि यह बस्तर इलाका, यहां से भारतीय जनता पार्टी को 8 सीटें मिली हैं, 7 सीटों का फायदा हुआ है और कांग्रेस को 7 सीटों का नुकसान, सिर्फ 4 सीटें मिली हैं। यह जो अहम डेवलपमेंट chhattisgarh की राजनीति में हुआ है, इसने कांग्रेस के भविष्य को दांव पर लगाया है और निश्चित तौर पर आने वाले समय में इसका अलग से विश्लेषण होना बहुत जरूरी है। और अब चलिए Madhya pradesh. हम सब जानते हैं कि Madhya pradesh ने क्या गुल खिलाया है और किस तरह से कांग्रेस को चौंकाया है। कांग्रेस के साथ-साथ बड़े पैमाने पर पोल प्रेडिक्शंस को भी धराशायी किया है, क्योंकि अब यहीं पर लड़ाई होगी, असली लड़ाई, कि यह जो जीत है Madhya pradesh का, पहले की तुलना में ज्यादा हुआ है भगवा रंग, सीटें बढ़ी हैं, 54 सीटें ज्यादा मिली हैं। इस बार 163 मिला है भारतीय जनता पार्टी को वहां पर सीटें। ये जो चौवन तिरपन सीटें बढ़ी हैं, इसका श्रेय किसको जाएगा? क्योंकि मोदी जी ने जो कमान संभाली थी उसमें लिखा गया था, हैशटैग चला था, कि Madhya pradesh के दिल में मोदी, एमपी के दिल में मोदी। तो सवाल यह है कि जो चौवन सीटें बढ़ी हैं, इसका श्रेय Shivraj singh चौहान को जाएगा, क्योंकि हम सब जानते हैं उन्हें पोस्टर में भी जगह नहीं मिली थी। जितना प्रचार प्रसार चला था उसमें सिर्फ और सिर्फ मोदी जी का चेहरा था। और खबरें ये भी चल ही रही थी कि मोदी जी और Amit Shah जी नाराज थे Shivraj singh चौहान से। 18 साल का शासन, अब क्रेडिट किसके खेमे में जाएगा? और जिस तरह से जीत के बाद माहौल बना है, बनाया जा रहा है, उसमें ऐसा लगता है कि यह श्रेय निश्चित तौर पर प्रिय प्रधानमंत्री जी की झोली में ही जाने वाला है। अब आइए चलिए rajasthan. rajasthan में भी हर पांच साल में रंग बदलता है rajasthan का, सरकार बदलती है, लेकिन आप देखिए जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी को जो विशाल जीत मिली है, 42 सीटें ज्यादा मिली हैं, 115 सीटें हैं भारतीय जनता पार्टी के पास, वह भी तब जब मोदी जी के अलावा कोई और चेहरा नहीं था वहां पर, सिर्फ चुनाव लड़ रहे थे इस राज्य का भी मोदी जी। और कांग्रेस की जो डिफीट है, कांग्रेस को जो 30 सीटों का नुकसान हुआ है, यह बता रहा है कि ashok gehlot का प्रचार प्रसार या योजनाएं, जन कल्याण की योजनाएं अंततः कोई गुल बड़ा गुल नहीं खिला पाई, उनके पक्ष में वोट नहीं दिला पाई। इसकी बड़ी वजह क्या हो सकती है? इसमें बस संक्षेप में दो इलाके बहुत खास हैं, यह इलाका जो आपको दिखाई दे रहा है और यह इलाका जो आपको दिखाई दे रहा है, जिसे पहले से हम तमाम लोग जो rajasthan जा रहे थे यह महसूस कर रहे थे कि कांग्रेस ने जिस तरह से आदिवासी वोटों, आदिवासी पार्टी का को नजरअंदाज किया था, इंडिया गठबंधन को नजर, नजरअंदाज किया था, उसकी कीमत उसे चुकानी पड़ेगी। और परिणाम भी यह दिखाई दे रहे हैं कि ये जो सारी बेल्ट है, जो अदर्स वाली बेल्ट है, वह निश्चित तौर पर एक असर डाला है उसने, क्योंकि यहां मार्जिन भी बहुत कम रहा है जीत और हार का। दोस्तों, संसद का सत्र शुरू हो गया है, वहां कोहराम मच रहा है, आने वाले दिनों में और मचेगा, चाहे वो मामला महुआ मोइत्रा का हो, दानिश अली का हो, या फिर मीडिया पर कमान कसने का हो। और इस बीच ये जो पांच विधानसभा चुनाव के परिणाम हैं, यह बता रहे हैं कि 2024 में लोकतंत्र, इंडिया गठबंधन और भारतीय जनता पार्टी का भविष्य किस दिशा में बढ़ रहा है। निश्चित तौर पर यह जीत, ये जीत का सेहरा सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री Narendra Modi के सिर पर बांधा जाएगा, बांधा जाना चाहिए भी, क्योंकि इन पांचों विधानसभाओं में चुनाव, चुनाव का नाम यानी मोदी का नाम था। लेकिन साथ ही साथ एक अहम सवाल और भी है कि जब जीत का जश्न मन रहा है तब यह आंकड़े देखने भी जरूरी हैं जो बता रहे हैं कि इन पांचों जगह जो चुनाव हुआ है इसमें बड़ी संख्या में कांग्रेस और बाकी दलों को भी वोट मिला है। परसेंटेज ऑफ वोट्स का जो डिवीजन है वह बता रहा है कि जिस तरह से महिमा मंडन है वह सिर्फ यही बताने के लिए हो रहा है कि किसी भी तरह से जीत हासिल करने का मंत्र भाजपा की जो इलेक्शन मशीनरी है उसके पास है और उसी क्रम में वह आगे भी बढ़ती जाएगी। शुक्रिया।